दोस्तों, अगर आप भी यूपी ट्रिपल एससी से आने वाली ज़्यादा से ज़्यादा भर्तियाँ देखना चाहते हैं तो आप भी जानते हैं कि पेट में अब 50, 60 या फिर पैंसठ नंबर लाने से काम नहीं चलने वाला है, क्योंकि अगर हम इस बार लेखपाल की ही बात करें तो आपने देखा कि 15 गुना की जगह 30 गुना अभ्यर्थी भी आयोग ने बुलाया, जबकि ये भी कहा जा रहा था कि पेट 2021 में आवेदन भी बेहद कम हुए हैं, लेकिन फिर भी कटाप आपको बासठ प्लस नंबर देखने को मिली है। तो इससे ये तो साफ हो चुका है कि अगर आपको लेखपाल, बीडीओ, जूनियर असिस्टेंट, लोअर इत्यादि की भर्ती देखनी है तो आपको स्कोर भी बहुत अच्छा करने की आवश्यकता है। अगर फिर बीडीओ की हम बात करें तो 2000 के आसपास भर्ती आनी है इस बार, तो वैकेंसियों की संख्या जितनी ज़्यादा कम होगी उतनी ज़्यादा कटाफ यहाँ से हाई ही देखने को मिलेगी। तो इसलिए आपको इस बार आ, आ, जो है 80 या फिर 80 प्लस नंबर लाने की आवश्यकता है। और कैसे लाएंगे तो उसी को लेकर के इस वीडियो के माध्यम से हम पूरी स्ट्रेटजी कह लें या फिर आ, जो है जुगाड़ कह लें या फिर ट्रिक कह लें, उसी की हम बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश मिश्रा स्वागत करता हूं आपका Yogesh E-learning यूट्यूब चैनल पर, जहां आपको यूपी की भर्तियों की सही सटीक जानकारी सबसे पहले दी जाती है। तो यूपी ट्रिपल एससी के लिए तुरंत चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके रखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस खास वीडियो को। दोस्तों, एक अच्छे स्कोर के लिए सबसे पहले तो हमें ये पता लगाना आवश्यक है कि क्या हमें नहीं पढ़ना है, यानी कि हमें अपने रिसोर्सेज को लिमिटेड करने की आवश्यकता है और जो हमें नहीं पढ़ना है उसे सबसे पहले ही आपको साइड कर देना होगा, क्योंकि टाइम आपके पास सीमित है। हालांकि इसका सिलेबस भी सीमित और फिक्स है और इसीलिए इसमें बेहतर स्कोर करना भी आसान है। काफ़ी लोग तो नोटिफिकेशन आते ही एक एक विषयों के लिए 10-10 चैनलों को सब्सक्राइब कर लिए होंगे और 2-3 कोर्स तो परचेस ही कर लिए होंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। और दूसरी चीज़ हमें ये जो है देखना होगा कि किसका वेटेज कितना है। हम सब्जेक्ट वाइज भी यहाँ से चीज़ों की बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी एक ओवरऑल आइडिया लगना बेहद आवश्यक है। देखिए, बात करें पेपर की तो 100 नंबर का आपका एग्जाम है, 2 घंटे का टाइम है जो कि पर्याप्त समय है और 100 प्रश्न भी इसमें शामिल होंगे, यानी कि एक प्रश्न एक नंबर का होगा और वन बाई फोर्थ की निगेटिव मार्किंग भी आपको देखने को मिलेगी। तो देखिए, सबसे ज्यादा अगर हम यहां से वेटेज की बात करें तो 50 नंबर की आपको जीएस मात्र देखने को मिल जाएगी अगर हम सारे पार्ट को यहां से ऐड कर दें, और बाकी के 50 नंबर में आपको सारी चीजें देखने को मिल जाएगी। लेकिन अच्छी बात यह भी है कि बाकी की सारी चीजें जो भी यहां से जीएस के अतिरिक्त 50 नंबर की है, इसमें भी सिलेबस लिमिटेड है और इसमें भी आप आराम से जो है 45 प्लस नंबर कर सकते हैं। और जीएस में बात करें तो जीएस में देखिए जो है 40 नंबर या 45 प्लस नंबर करना आसान नहीं होता है, तो जीएस में आप यहां से 37-38 नंबर का जो टारगेट है ये लेकर के चलें और अन्य विषयों में 45 प्लस नंबर का टारगेट लेकर के चलें, तभी आप यहां से एक सही ढंग का जो स्कोर है ये कर पाएंगे। अब देखिए जीएस में 35 प्लस नंबर का टारगेट हम कैसे लेकर के चलें, तो इसके लिए आपने यहाँ पर जो है देखा होगा कि पार्ट वाइज यहाँ से जो है 5-5 नंबर या फिर 10-10 नंबर का यहाँ से जो सिलेबस है ये डिवाइड है जीएस का। तो सबसे पहले अगर हम हिस्ट्री की ही बात करें तो लोग यहाँ पर देखते हैं कि 5 नंबर का इतिहास है तो पूरा इतिहास पढ़ने में लग जाते हैं। आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना होगा। सबसे पहली बात तो आपको डीप में बिल्कुल भी जाना ही नहीं है, एक एक टॉपिक को आपको बाहरी ही यहाँ से कवर करना होगा। और यहाँ से अगर हम आंदोलन की बात करें या फिर भूगोल की बात करें या फिर संविधान की बात करें तो किसी में भी आपको बहुत ज़्यादा डीप में जाने की आवश्यकता नहीं है। आपको आईएएस पीसीएस का एग्जाम नहीं निकालना है, सिर्फ एक प्रारंभिक अर्हता परीक्षा ही निकालना है। अब देखिए अगर हम यहाँ से बात करें जो है करंट अफेयर को लेकर के, तो लोग क्या करते हैं कि डेली एक एक या फिर डेढ़ डेढ़ घंटे अपने नष्ट करते हैं। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। जब लास्ट में आपको जो है 15 से 20 दिन का समय बचे तो हमारे चैनल के माध्यम से या फिर किसी भी सोर्स के माध्यम से आपको यहाँ से जो है पीडीएफ ले लेना होगा और उसी से आप अगर यहाँ से सही ढंग से पढ़ करके चले जाते हैं तो करंट अफेयर का भी काम आपका यहाँ से बन जाएगा। सामान्य जागरूकता की बात करें, ये भी 10 नंबर का है, इसमें भी आपको जो है टॉपिक वाइज सारी चीज़ें सही से पढ़नी होगी, लेकिन फालतू की चीज़ें इसमें भी नहीं पढ़नी होगी। अब देखिए फालतू की चीज़ें आपको जो है ये पता कैसे चलेंगे कि ये चीज़ फालतू की है, तो इसके लिए आपको जो है मॉक टेस्ट देना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है, बहुत ही ज़्यादा आप ये मान के चलिए कि ये तो कंपलसरी ही है। और मॉक टेस्ट देने के बाद ही आपको सारी चीज़ों का आइडिया लग जाएगा कि क्या हमें पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। और उसके बाद अगर आपको लगे कि आपने जो है इस टॉपिक को ज़्यादा गहराई से नहीं पढ़ा है, तभी आप यहां से उस टॉपिक को दोबारा से आकर के रिवीजन करें, रिपीट करें या फिर गहराई से पढ़ें, नहीं तो सिर्फ आपको सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा डीपली से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अब देखिए अगर हम गणित की बात करें तो 5 नंबर की आपकी ये गणित है और 20 नंबर की आपका जो है ग्राफ और तालिका है। अब देखिए अगर ये 5 नंबर की गणित है तो आपको यहाँ से एक एक टॉपिक, जितने भी इसमें टॉपिक हैं, इसके अलावा पूरी मैथ आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। एक एक टॉपिक आप पढ़िए और उसकी ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रैक्टिस करिए। हिंदी की बात करें तो हिंदी में भी आपको जो है प्रैक्टिस ही करना है, यहाँ से जो है किसी टॉपिक को बहुत डीपली से पढ़ना नहीं है, प्रैक्टिस करना है। और इंग्लिश में भी इसी जो है तरीके आपको करना है। और इसके बाद देखिए जो है रीजनिंग की बारी आती है, रीजनिंग की भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रैक्टिस करनी होगी, तभी आप इसमें आसानी से जो है 45 प्लस नंबर ला सकते हैं। क्योंकि देखिए जीएस में आप अगर बहुत ज़्यादा मेहनत कर देते हैं फिर भी आप हो सकता है कि 40 नंबर तक पहुंच जाएं, क्योंकि इससे ज़्यादा लाना उसमें मुश्किल होता है, लेकिन इन विषयों में बहुत ज़्यादा आसान है एक अच्छा स्कोर करना। तो इस प्रकार से आपको पढ़ना है। मॉक टेस्ट आप लगातार देते रहिए, उससे आपको आइडिया लगेगा कि हमें किस टॉपिक को डीपली और, और हमें क्या चीज़ छोड़ना है, उसका भी आपको यहाँ से आइडिया लग जाएगा। और यहाँ से हम जो है सब्जेक्ट वाइज भी बात करेंगे, रिसोर्सेज की भी बात करेंगे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लें। फिलहाल आज का वीडियो यहीं तक। वीडियो अगर पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक भी कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर दें। Thank you so.